हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने व्हाट्सएप में अपने कॉल का जो लिंक है वो कैसे आप क्रिएट कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं कि मेरे व्हाट्सएप के इस पेज में, कॉलिंग के इस पेज में यहाँ पर जो है क्रिएट कॉल लिंक का ये ऑप्शन यहाँ पे शो हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर ये लिखा हुआ है नीचे की साइड में share a link for your WhatsApp call, ठीक है। तो आपको एक लिंक शेयर कर लेना है। कैसे आप कर सकते हैं इस लिंक को शेयर अपने व्हाट्सएप कॉल के लिए, यहाँ पर मैं आपको यही बताने वाला हूँ। तो वीडियो को चलिए आखिर तक ध्यान से ज़रूर देखिएगा और यहाँ पर मैं आपको ठीक से समझा देता हूँ। इसके लिए सबसे पहले तो आपको करना क्या है, मैं आपको स्टार्टिंग से बता देता हूँ कि आपको जो है अपना व्हाट्सएप ओपन कर लेना है। व्हाट्सएप ओपन कर लेंगे तो यहाँ पर आपको जो है इस तरीके से आना है, ये कॉलिंग के सेक्शन में आना है आपको, कॉल के सेक्शन में। तो आपको जो है क्रिएट कॉल लिंक का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसे आपको सिलेक्ट कर लेना है इस तरीके से। अब यहाँ पर ये देखिए कि यहाँ पर हमारा जो है ये एक लिंक यहाँ पर जो है तैयार हो चुका है, ठीक है। तो ये हमारा व्हाट्सएप का ये लिंक, ये हमारा जो कॉलिंग का लिंक है, ठीक है। अब आप इसे शेयर कैसे करेंगे, यहाँ पर आप शेयर लिंक पे आप इसे टैप करेंगे इस तरीके से। शेयर लिंक पे सबसे नीचे टैप करेंगे तो आपको यहाँ पर जो है ये व्हाट्सएप या फिर आपको जो है शेयर, ये कोई सा भी एप्लीकेशन आपको यूज़ कर लेना है। अगर आपको व्हाट्सएप पे ये लिंक शेयर करना है तो आप जो है व्हाट्सएप ओपन कर लीजिए। अगर आपको ये लिंक, अगर आपको इंस्टाग्राम, फेसबुक कहीं पर भी ये लिंक शेयर करना है अपने कॉलिंग का, तो आपको इसे जो है फेसबुक या इंस्टाग्राम भी सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं यहाँ पर एग्जांपल के लिए व्हाट्सएप यूज़ कर लेता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर जो है ये आ, मैं अपना एक ये फ़ोन नंबर यहाँ पे सिलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। और इसके बाद मैं इसे राइट क्लिक कर देता हूँ नीचे की साइड में। अब यहाँ पर आप देख पाएंगे कि यहाँ पर ये जो है व्हाट्सएप वीडियो कॉल का ये जो लिंक यहाँ पर ये आ चुका है। अब आपको इसे जो है नेक्स्ट कर देना इस एरो के बटन पर दबा के। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे कि यहाँ पर जो है ये लिंक यहाँ पे शेयर हो चुका है व्हाट्सएप पे, ठीक है। मैंने अपने इस फ्रेंड को यहाँ पे ये लिंक शेयर कर दिया है, ठीक है। अब जब ये इस लिंक को टैप करेगा तो डायरेक्टली जो है यहाँ पर मेरे मेरे पास जो है कॉलिंग लग जाएगी, ठीक है। तो इस तरीके से आप जो अपने कॉल का लिंक आप शेयर कर सकते हैं फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर, व्हाट्सएप पे, मैसेज के द्वारा कहीं पर भी आप इस लिंक को शेयर कर सकते हैं। सामने वाला पर्सन जो इस लिंक को टैप करेगा तो आपको वो कॉल कर सकता है, ठीक है। तो इस तरीके से ये क्रिएट कॉल लिंक, इस तरीके से ये सेटिंग काम करती है आपके व्हाट्सएप में। I hope कि दोस्तों आपको इस वीडियो में दी हुई जानकारी अच्छी लगी होगी, समझ में आई होगी। तो इस सेटिंग को ज़रूर यूज़ करके देखिएगा।